Bihar panchayat Chunav को लेकर एक बड़े अपडेट निकलकर सामने आ रही है। बिहार में पंचायत चुनाव की अब प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रथम चरण की मतदान 24 सितंबर से शुरू हो जाएगी, लेकिन एक कंफ्यूजन अभी भी उम्मीदवारों के बीच है। क्या हम अपने वाहनों पर झंडा बैनर लगा सकते हैं? क्या अपने घरों पर या अपने चहेतों के घरों पर बैनर या पोस्टर या झंडा लगा सकते हैं? किस तरह की गाड़ियों का उपयोग कर सकते हैं? इन चीजों को लेकर अब राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा गाइडलाइन जारी कर दिया गया है। तो बिल्कुल आप निश्चिंत रहिए, हम आपको बताएंगे कि क्या आप अपने गाड़ी, वाहन, मोटर, घर, बैठका, तमाम जगहों पर आप अपना प्रचार को लेकर झंडा बैनर लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। बस हमारे साथ आप जुड़े रहिए। लेकिन आपसे आग्रह है कि हमेशा तीन महीनों से आपके बीच पंचायत चुनाव को लेकर आपके लिए खास अपडेट देते आए हैं, लेकिन अब भी आप हमारे साथ सहयोग करने में थोड़ी पीछे हैं। पीछे इसलिए हैं कि आप तो ना तो वीडियो को शेयर कर पा रहे हैं और ना ही अब तक सब्सक्राइब कर पाए हैं। तो निश्चित वीडियो के नीचे लाल बटन सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस बटन को टच कीजिए और ऑल पर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा। आपको सब्सक्राइब करने से कोई पैसे नहीं कटेंगे, केवल हमारी सदस्य संख्या बढ़ेगी, हम एक बड़े सदस्य के रूप में सामने उभर कर आपके बीच रहेंगे। तो चलिए मैं अपना परिचय दे दूं, मैं आपके साथ सुनील बॉबी। और हमारे बहुत सारे व्यूअर्स जो पंचायत चुनाव लड़ रहे हैं, वार्ड सदस्य से लड़ रहे हैं, पंच से लड़ रहे हैं, Mukhiya से लड़ रहे हैं, Sarpanch से लड़ रहे हैं, जिला परिषद से लड़ रहे हैं, पंचायत समिति से लड़ रहे हैं, तमाम तरह के व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमेशा कुछ न कुछ सवाल करते रहते हैं। तो कुछ सवालों को हम लेंगे, हालांकि हम सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं, लेकिन हमेशा जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसको लेकर गाइडलाइन जारी हुआ है। उस गाइडलाइन को, वो गाइडलाइन क्या है, यानी कि अपने वाहनों पर, अपने मकान पर, अपने घर पर, अपने बैठका पर क्या झंडा, पोस्टर, बैनर लगा सकते हैं? तो आप बिल्कुल लगा सकते हैं, इसको हम डिटेल में बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि कई सदस्यों ने यह पूछा है कि वोटर लिस्ट कब प्रकाशित होगा, तो वोटर लिस्ट प्रकाशित हो गया है दोस्तों। आप जाकर डाउनलोड करके भी देख सकते हैं या अपने ब्लॉग से भी जाकर निकाल सकते हैं, निर्वाची पदाधिकारी के माध्यम से आपको वह निकल जाएगा। कई सवाल यह भी पूछे जा रहे हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में मैंने कई वीडियो बनाकर डाल दिया है। तीसरा सवाल पूछा जाता है कि सर हमारा क्षेत्र आरक्षित है या अनारक्षित है।
यानी कि जनरल है या कोई जाति विशेष के लिए चुनाव लड़ने की वह पद पर है, यह कहाँ से जानकारी मिलेगा? तो यह जानकारी आपको अपने ब्लॉक से मिलेगा। फिलहाल इस समय ब्लॉक पर आपको आरक्षित अनारक्षित का कौन सा पद कहाँ है इसको लेकर वहाँ चिपकाया गया होगा, और नहीं भी चिपकाया गया होगा तो आप प्रखंड निर्वाची पदाधिकारी यानी बीडीओ साहब से जाकर संपर्क करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं कि आपके यहाँ सीट आरक्षित है या अनारक्षित है। तमाम तरह के बहुत सारे सवाल पूछे जाते रहते हैं और जानकारी भी मिलते रहता है। बहुत सारे व्यूअर्स जो है कि नामांकन करने के बाद में पूछते हैं कि सर हमने जाति प्रमाण पत्र लगा दिया, ठीक है या गलत? तो उससे पहले आपको जानकारी लेनी चाहिए था, चाहिए था हमसे, लेकिन आपने जब नामांकन कर दिया है और सीट अनारक्षित है तो आप जाति लगाए हैं या न लगाए हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है। आरक्षित सीटों पर जाति प्रमाण पत्र लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं लगाते हैं तो नामांकन रद्द कर दिया जाएगा। एक ही सवाल कि वोटर लिस्ट में नाम कुछ और है, नाम में कुछ चेंजिंग हो गया है और आधार कार्ड में कुछ है, तो यही सवाल लगातार हमारे व्यूअर्स पूछते रहते हैं। तो आपको हड़बड़ाने और गड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप जब एफिडेविट दीजिएगा तो जो वोटर लिस्ट में नाम है उस वोटर लिस्ट के नाम से आपका तमाम चीज़ चलेंगे। तो आप टेंशन नहीं लीजिए, सब मेंशन करके चलिए, जानकारी हासिल कीजिए और आगे की ओर चुनाव लड़िए, चुनाव जीतिए और अपने समाज का विकास कीजिए, अपने वार्ड का विकास कीजिए, अपने पंचायत का भी विकास कीजिए, अपने जिला का विकास कीजिए, तब फिर दोबारा और मौका मिलेगा। पहली बार चुनाव जीतने के बाद उतना मज़ा नहीं आता है जितनी दूसरी बार। उस बार आप कह सकते हैं कि जीतने के बाद दूसरी बार जब आप जीतते हैं तब आप कह सकते हैं कि जनता ने हमें चुना है। इस बार तो सभी जानते हैं कि आपने हाथ पैर बहुत मारा है, लोगों से आग्रह निवेदन किया है, झांसा भी दिया है, इसके लेकर आपने जीत गया है। लेकिन दूसरी बार अगर कोई व्यक्ति अगर जीतता है तो निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि उनका जन समर्थन है। हाँ, एक अभी खबर निकलकर सामने आई है बिल्कुल कि एक जिला परिषद का रिजल्ट सामने आ गया है, यानी कि उनका रिजल्ट क्लियर हो गया है। आप कहिएगा अभी तो प्रथम चरण का चुनाव हुआ नहीं तो रिजल्ट कैसे क्लियर हुआ? तो निर्विरोध जीत गई है। कहाँ के जीती हैं, कैसे जीती हैं, तमाम चीज़ों के लिए हमारे साथ बने रहिए। हम अगले वीडियो में उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाकर डाल रहे हैं, लेकिन हम आपको संकेत देते रहे कि वह जिला परिषद की जो प्रत्याशी हैं वह कोई पुरुष नहीं बल्कि महिला हैं और पहली बार चुनाव नहीं जीत रही है बल्कि इससे पहले भी चुनाव जीती है। तो बहुत सारे एक हमारे व्यूअर्स जो हैं हमेशा पूछते हैं कि सर हमारा सवाल आप नहीं लेते हैं। देखिए भाई, सवाल हम लेते हैं और लेकिन आप उसको देख नहीं पाते हैं, प्रत्येक वीडियो को आप देख नहीं पाते हैं। फिर भी उन्होंने लोहार जाति की बात की है कि लोहार जाति अनुसूचित जनजाति के लिए है।
तो इस इस संबंध में हमारा एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप जाकर देख लीजिए। ऐसे भी आपको चुनाव लड़ने की अनुमति है, आप चुनाव लड़ सकते हैं। विशेष संवाद के लिए आप अपने स्थानीय प्रखंड विकास पदाधिकारी से जाकर संपर्क कर लीजिए, सब कुछ आपके लिए साफ साफ हो जाएगा कि आपको सीट मिली है या न मिली है। ऐसे हम भी फिर से प्रयास करेंगे कि इस चीज़ों पर आपसे हम आपके लोगों से, लोहार जाति के जो नेता हैं आपके प्रदेश स्तर पर, उनसे बात करके तमाम चीज़ों को हम क्लियर कर देंगे। फिलहाल थोड़ी सी आपको इंतजार करना होगा, नहीं तो आप जाकर बीडीओ साहब से मिल सकते हैं। चलिए हम अगली बड़ी खबर की अगर हम चर्चा कर लेते हैं इसमें ही कि क्या है झंडे और बैनर की प्रोसेस। आयोग ने कहा है कि प्रचार के लिए वाहनों में झंडा और बैनर लगाने पर रोक नहीं है, यानी कि आप अपने वाहनों पर झंडा और बैनर लगा सकते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। प्रत्याशी प्रचार के लिए झंडा बैनर अपने घर वाहनों पर लगा सकते हैं। किस पद के उम्मीदवार किस तरह के वाहनों का उपयोग करेंगे, इसको लेकर भी हम बताएंगे। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। हम आपको बता दें कि पंचायत चुनाव में प्रत्याशी अपने पद के हिसाब से निर्धारित वाहनों में झंडा बैनर लगाकर Chunav prachar कर सकते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग ने कहा है कि पंचायत चुनाव में अभ्यर्थियों द्वारा अपने आवास एवं कार्यालय या प्रचार वाहन पर पोस्टल बैनर लगाए जाने पर रोक नहीं है। दरअसल कई जिलों से प्रत्याशियों द्वारा यह पूछा जा रहा था कि Chunav prachar के लिए वे अपने घरों, चुनाव कार्यालयों या वाहनों पर झंडा बैनर लगा सकते हैं या नहीं। इसको देखते हुए आयोग ने सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी पंचायत को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। आयोग ने कहा है कि प्रत्याशी Chunav prachar के लिए अपना कार्यालय भी खोल सकते हैं, लेकिन इसकी सूचना उन्हें संबंधित निर्वाची पदाधिकारी को देनी होगी कि उनका चुनाव कार्यालय किस स्थान पर है। कार्यालय खोलने में होने वाला खर्च भी चुनाव खर्च की सीमा के भीतर ही होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि किस पद के उम्मीदवार को किस तरह का वाहनों का प्रयोग करना है। Mukhiya, Sarpanch साहब, पंचायत समिति सदस्य के पदों के प्रत्याशी प्रचार अभियान के लिए अधिकतम दो पहिया वाहन या फिर एक चार पहिया वाहन का उपयोग कर पाएंगे। वहीं ग्राम पंचायत के सदस्य और पंच पद के उम्मीदवारों को प्रचार अभियान के लिए सिर्फ एक दो पहिया वाहन ही अनुमति होगी। जिला परिषद सदस्य पद के उम्मीदवार चार दो पहिया वाहन या फिर दो दो चार पहिया वाहन का प्रयोग कर सकते हैं। जिला परिषद के लिए छूट दी गई है कि दो फोर व्हीलर या चार मोटरसाइकिल का आप प्रयोग कर सकते हैं। यानी कि मिला जुला कर हम कह सकते हैं कि उम्मीदवारों को अपने घरों या वाहनों पर झंडे बैनर का प्रयोग करने का अनुमति राज्य निर्वाचन आयोग ने दे दी है। इसकी सूचना भी जिला मुख्यालय में, सभी जिला मुख्यालय में भेज दी गई है। आपने यह भी जाना कि किस तरह से किस वाहनों का प्रयोग करना है। वार्ड सदस्य और पंच साहब को एक ही दोपहिया वाहन का प्रयोग करना है। आपने देखा, आपने जाना कि Mukhiya और Sarpanch साहब कितने का करेंगे। तमाम चीज़ों को हम आपको रूबरू कराते रहते हैं और कोशिश करते हैं कि वीडियो छोटी हो। कोशिश रहती है कि वीडियो छोटी हो, लेकिन जानकारी देने के क्रम में जानकारी वह पूरी नहीं हो पाती है, इसलिए वह वीडियो, वीडियो जो है कुछ लंबी हो जाती है। आपको हर चीज़ की बातें बताना बहुत ज़रूरी होता है। आप हमेशा पूछते रहते हैं कि सर बताइए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगा, बजबते उसके लिए अलग से हमने वीडियो बनाया है, लेकिन फिर भी हम चलते चलते बता दें कि आठ दस्तावेज लगेंगे, जिसमें प्रपत्र छह में नामांकन पत्र के सभी कॉलम भरा गया हो वह चाहिए। प्रपत्र छः पंचायत राज अधिनियम 2006 की धारा 136 के प्राधिदान के बारे में शपथ पत्र होनी चाहिए। मतदाता सूची में नाम दर्ज होने का शपथ पत्र चाहिए। अनुसूचित तीन में शपथ पत्र जिसमें आपराधिक मामले, जाति संपत्ति आदि का विवरण हो, शपथ पत्र चाहिए। और बायोडाटा चाहिए, नाजी रसीद का मूल प्रति चाहिए, आरक्षित सीट लड़ने के लिए जाति प्रमाण पत्र चाहिए और दो फोटो चाहिए। तो यह थी कागजात के बारे में। सतर्क रहिए, चुनाव निर्भीकता से लड़िए, स्वतंत्र होकर लड़िए, अपने विचारों को लोगों के बीच में प्रवाहित कीजिए, प्रसारित कीजिए। आपके विचार से लोग प्रभावित होंगे तो निश्चित तौर पर आपको वोट देंगे। हमें उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप स्वच्छ रूप, समान, संतमांत और निश्चित ही अगर समाज सेवा करने के लिए आए हैं तो आपको चुनाव जीतने के लिए मेहनत नहीं करनी होगी। लेकिन आप जालफरेबी वगैरह करके अगर चुनाव जीतना चाहिएगा तो नहीं जीत पाइएगा। इसलिए आगे बढ़िए, मन को बिल्कुल साफ रखिए, अपने विचारों को मतदाताओं के बीच प्रवाहित कीजिए, निश्चित तौर पर चुनाव आप जीतिएगा। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है। तो इसी, इसी उम्मीदों और विश्वास के बीच हम आपसे लेते हैं विदा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।